ऑस्ट्रेलिया के दो महत्वपूर्ण मसूर उत्पादक राज्यों साउथ ऑस्ट्रेलिया एवं विक्टोरिया में मौसम की हालत प्रतिकूल होने से फसल पर गंभीर खतरा मंडरा रहा है और इसके उत्पादन में भारी गिरावट आने की आशंका है। दरअसल उद्योग व्यापार संगठन पिरसा ने चालू सीजन के दौरान इन दोनों राज्यों में मसूर का उत्पादन घटकर महज चार दशमलव दो आठ लाख टन पर सिमट जाने की संभावना व्यक्त की है, जो सरकारी एजेंसी अबारिस द्वारा लगाए गए अनुमान आठ दशमलव छह शून्य लाख टन का आधा। आमतौर पर सरकारी एजेंसी के मुकाबले पिरसा का उत्पादन अनुमान छोटा रहता। वही दूसरी ओर बाजार के ज्यादातर जानकार पिरसा के उत्पादन अनुमान को ही सही मानते हैं, जबकि कुछ जानकारों का अनुमानित आंकड़ा दोनों के बीच में रहता है। वही एक और अनुसार साउथ ऑस्ट्रेलिया प्रांत के प्रमुख उत्पादक इलाकों में लंबे समय से अच्छी बारिश नहीं होने के कारण खेतों की मिट्टी सख्त हो गई है और उसमें नमी का भारी अभाव होने से फसल का विकास रुक गया है। इससे उपज दर में कमी आने तथा मसूर के दाने की क्वालिटी प्रभावित होने के संकेत मिल रहे हैं। दरअसल भारत ऑस्ट्रेलियाई मसूर का प्रमुख खरीदार है। ऑस्ट्रेलिया में मुख्यतः लाल मसूर का उत्पादन होता है। भारत और कनाडा के बीच बढ़ते राजनयिक विवाद को देखते हुए अनेक भारतीय आयातक ऑस्ट्रेलिया की तरफ मुड़ने लगे थे, लेकिन यदि वहां उत्पादन में जोरदार गिरावट आती है तो भारत के लिए भी चुनौती बढ़ सकती है। मसूर का वैश्विक बाजार मूल्य भी ऊंचा और तेज रह सकता है। ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत और खासकर विमेरा क्षेत्र में भी मौसम लंबे समय से शुष्क बना हुआ है, जो मसूर का एक प्रमुख उत्पादक इलाका माना जाता है। इसे देखते हुए एक संस्था ने इस बार ऑस्ट्रेलिया में कुल मिलाकर ग्यारह दशमलव सात शून्य लाख टन मसूर के उत्पादन की संभावना व्यक्त की है, जो अबारिस द्वारा लगाए गए अनुमान सोलह दशमलव नौ शून्य लाख टन से पाँच दशमलव दो शून्य लाख टन कम है। इससे पूर्व ऑस्ट्रेलिया में वर्ष 2023 में सोलह दशमलव नौ शून्य लाख टन एवं 2022 में पंद्रह दशमलव सात शून्य लाख टन मसूर का उत्पादन आंका गया था। ऑस्ट्रेलिया में मसूर के उत्पादन में आने वाली जोरदार गिरावट से कनाडा को सर्वाधिक फायदा होगा। Bureau report, market times TV.